मैं Subedar V T Nair Assam rifle ex serviceman welfare association का जनरल सेक्रेटरी हूँ। यह जो मैसेज, वीडियो मैसेज मैं दे रहा हूँ हमारे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी को, मैं उनको और उनके सरकार ने जो जम्मू कश्मीर को भारत का इंटीग्रल पार्ट जो कानूनी ढंग से बनाया है 5 अगस्त को, उसके लिए बधाई देता हूँ ये साहसिक कार्य के लिए। क्योंकि इससे पहले जो है लोग बोलते थे पॉलिटिकल पार्टीज की Jammu and Kashmir is an integral part of India, but actually it was not so. जो आ, कानून जो बनता था पार्लियामेंट में उसमें यही लिखा रहता था लास्ट में, except in the state of Jammu and Kashmir, क्योंकि वो तब भी उनका अलग सा कानून हुआ, हुआ करता था, अलग झंडा होता था। लेकिन अभी जो उन्होंने किया है, जो इनका मैनिफेस्टो में जो था बीजेपी के, वह बहुत ही बढ़िया कार्य है। तो इसके साथ ही जो है मैं उनका ध्यान आकर्षित करना चाहता हूँ, जो हमारे एसोसिएशन ने जो मुद्दा उठाया है असम राइफल्स के ड्यूअल कंट्रोल को समाप्त करने का, ये भी एक कानूनी मुद्दा है जो एओबी रूल में हमें पुलिस करके दिखा रहे हैं, जो कि गलत है। जैसे इससे पहले मैंने एक वीडियो में भेजा था प्रधानमंत्री जी को ट्विटर में, जो दिल्ली के नेशनल वार मेमोरियल में जो आसाम राइफल्स के जो मार्टायर हैं, जो सैकड़ों में हैं, उनका नाम भी आर्मी के मार्टायर के साथ लिखा हुआ है। क्या ये पुलिस का ड्यूटी करते हैं क्या आसाम राइफल्स? ये बिल्कुल सोचने की बात है। और नेशनल पुलिस म्यूजियम जो मिनिस्ट्री ऑफ होम के अंडर आते हैं, मैं श्री अमित शाह जी से कहना चाहता हूं, क्या आसाम राइफल्स यदि पुलिस होता तो उनमें इनके बारे में कुछ लिखा होता? वो कुछ लिखा हुआ नहीं है, जो अमित शाह जी ने इनॉग्रेट किया था इसे। तो यह जो एओबी रूल जो है सही ढंग नहीं है, और जो आसाम राइफल्स को पुलिस की तरह जो दिखा रहा है, जबकि काम करते हैं ये आर्मी के, इससे बहुत नुकसान है। आज जो है असम राइफल्स के सर्विंग रिटायर्ड और एआर कैडर ऑफिसर जो है काफ़ी मायूस है। मायूस इसलिए है कि उन्हें ना पुलिस के फैसिलिटी मिल रहा है ना आर्मी के। फॉर एग्जाम्पल एमएचए कहते हैं कि सीएपीएफ एंड आसाम राइफल्स इनके हर एक करस्पॉन्डेंस में, लेकिन जब वेलफेयर का बात होता है, जैसा एक सीएपीएफ जो आसाम जो सीएपीएफ के जो जवान है रिटायर्ड पर्सन, उनको जो है आर्मी की बेनिफिट देना चाहिए करके इन्होंने एक नोटिफिकेशन निकाला था, उसमें आसाम राइफल का नाम नहीं था। आसाम राइफल के जब डीजीआर ने आसाम राइफल्स को सीएपीएफ में शामिल करने की जो करस्पॉन्डेंस किया एमएचए से, तो उन्होंने मिनिस्ट्री ऑफ लॉ एंड जो डिपार्टमेंट ऑफ लीगल अफेयर्स से एडवाइस लिया कि आसाम राइफल्स एक यूनिक फौज है जो आर्मी के साथ ऑपरेशन करता है, इन्हें सीएपीएफ में नहीं डाल सकते। उसमें भी चला गया, तो उन्होंने बताया डीजीआर को कि आप आर्मी से कंसल्ट करके कुछ इनका प्रपोजल निकालो, वो जो गलत है, क्योंकि हमें जो है ये वन टाइम ये कोई डिसीजन नहीं चाहिए। जो गलत जो चल रहा है कानून में, आसाम राइफल का पोजीशन जो पुलिस दिखा रहा है वो गलत है, उसको हटना चाहिए। क्योंकि छोटा सा एआर कैडर ऑफिसर को ले लीजिए, उनका प्रमोशन कमांडेंट तक ही है सीमित, जबकि सीएपीएफ के कैडर ऑफिसर जो है एडिशनल डायरेक्टर जनरल तक बनते हैं। और अभी हाल ही में जो फिनेंशियल अपग्रेडेशन का जो ऑर्गेनाइज्ड ग्रुप ए सर्विस का जो दर्जा दिया गया था सीएपीएफ के अफसरों को, उसमें भी जो है एयर कैडर अफसर को बाहर कर किया रखा रखा हुआ है। क्योंकि जो जवान के साथ ऑफिसर भी तंग हैं, उनको जो है कोई कमांड देते नहीं, जबकि ये सीएपीएफ के वहाँ डिपुटेशन में जाके बहुत बढ़िया सा काम करते हैं, कमांड करते हैं, जो एसएसबी हो या कहीं भी कमांड। जब ये इतने योग्य हैं तो असम राइफल्स में क्यों इन्हें कमांडेंट तक रखा गया? एक बात और मैं आपका ध्यान आकर्षित करना चाहता हूँ, उन्नीस सौ बहत्तर में प्रेसिडेंट द्वारा ये जारी किया गया एक नोटिफिकेशन आसाम राइफल्स के कैडर ऑफिसर को आईजी तक बनने का प्रोविजन था उसमें, क्योंकि हमारे एडमिनिस्ट्रेशन भी जो है आर्मी ऑफिसर के अंडर है, वो कभी भी जो है इसे लागू नहीं किया आज तक, और इनका कैडर रिव्यू नहीं हुआ है। और जवानों का भी हालत ख़राब है, क्योंकि थर्ड पे कमीशन तक जो है हमें आर्मी की फैसिलिटी दिया करता था, फोर्थ पे कमीशन में हमें पुलिस का दर्जा दिया, लेकिन ग्राउंड में कोई बदलावट न होने के कारण डिफरेंट ट्रेड पर्सन कोर्टों में जाके उन्होंने अपने सीएपीएफ जो भी है उनके बराबर के रैंक चाहिए करके, क्योंकि जो ट्रेड्स पर्सन है उनको इसमें सीएपीएफ में फ़ायदा रहता है, तो कोर्ट के द्वारा जो है उनको इम्प्लीमेंटेशन मिला है। तो इस ढंग से कई जो है चीज़ जो अब तक जो हमारा डोमेस्टिक इशू है भारत का, उसमें मैं काफ़ी खुश था जब आप प्राइम मिनिस्टर बने थे। पाँच साल हो चुके हैं एसोसिएशन के, जब हार के बत्तीस मीटिंग हमने करने के बाद जब हार गए तो हम कोर्ट में गया है। दिल्ली हाई कोर्ट के डिवीजन बेंच ने 9 अप्रैल को सीसीएस को एक नोटिस दिया है कैबिनेट सेक्रेटरी के द्वारा, तो 4 सितंबर को इसका हियरिंग है। मुझे आपसे दरखास्त है कि एक छोटा सा इशू है, ये बड़े बड़े आप डिसीजन ले रहे हैं बहुत आसानी से, तो आसाम राइफल्स के जो मनोबल को ऊंचा कर, करने के लिए इनका जो ड्यूअल कमांड का जो इशू है इसके ऊपर भी जो है आप जल्दी से जल्दी निर्णय लेंगे। या मेरा ही नहीं, एसोसिएशन के जो मेंबर्स हैं, जो एक लाख से ज़्यादा एक्सर्विसमैन हैं, सर्विंग पर्सन है, एयर कैडर ऑफिसर, सभी का मनोबल बढ़ेगा। किसी एक मिनिस्ट्री के अंदर लाया जाए आसाम राइफल को। और जो एओबी रूल जो बिल्कुल अभी करेक्शन करने की आवश्यकता है, कई साल पहले हो चुका होना चाहिए था, लेकिन वेस्टेड इंटरेस्ट के कारण जो है ऐसे ही रखा गया है। मुझे आपसे अनुरोध है, हम बिल्कुल हमें वो आशा है, पूरी आशा है कि आपकी सरकार, जो अमित शाह जी अभी होम मिनिस्टर है, वो भी एक बहुत ही अच्छे लीडर हैं, वो भी इसके ऊपर विचार करें। हमने उनको भी लेटर लिखे हैं कि उसके ऊपर विचार करके जल्दी से जल्दी इसका एक ड्यूअल कमांड का एक डिसीजन सामने आना चाहिए। असम राइफल्स किसी एक मिनिस्ट्री, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि इनका पूरा कार्य करने का ढंग और नेशनल वार मेमोरियल में ही एक दर्शन से हमें पता चल जाएगा कि आसाम राइफल क्या करते हैं काम। इतना कहते हुए धन्यवाद। Thank you sir, good bye.